आचार्य जी बच्चा जब बड़ा होता है तो मनचला हो जाता है, मन की सुनता है और जवानी आत्मस्थ रहती है। तो आचार्य जी, ये कभी बड़ा डिफ़िकल्ट हो जाता है डिस्टिंग्विश करना कि मन की कौन सी आवाज़ है और आत्मा आत्मा की कौन सी आवाज़ है। क्योंकि कभी कभी खतरा, जैसे दो अगर मीन्स दो रास्ते हैं तो खतरा दोनों में ही दिखता है कभी कभार।
नहीं, बात खतरे की नहीं है, बात सच्चाई की है। कुछ सूत्र होते हैं जिनका इस्तेमाल करके पकड़ा जा सकता है कि जो आवाज़ तुम सुन रहे हो वो मन की है या आत्मा की है। पूछो कि जो तुम करने जा रहे हो उसमें तुम्हारा व्यक्तिगत लाभ या व्यक्तिगत सुख कितना है। अगर दिखाई दे कि जो करने जा रहे हैं उसमें व्यक्तिगत लाभ भी छुपा बैठा है, सुख भी हम लूटने वाले हैं, तो समझ लो कि वो आवाज़ मन की है। पूछ लो कि जो करने जा रहे हो अगर नहीं करोगे तो क्या हो जाएगा, और दिखाई दे कि न करने पर किसी किस्म के नुकसान का डर है, तो फिर वो आवाज़ मन की है। हम्म? मन कारणों पर चलता है, मन हानि लाभ पर चलता है। आत्मा की प्रेरणा अकारण होती है, वहाँ तुम्हें कोई स्पष्ट या विशेष फायदा दिखाई नहीं देगा। बस ये एहसास रहेगा कि ये करना अनिवार्य है। क्यों अनिवार्य है, क्या मिल जाना है, इसका आकलन नहीं कर पाओगे।
अभ्यास करते करते ये फिर आसानी से स्पष्ट होने लगता है कि अभी भीतर से जो प्रेरणा या आवेग उठ रहा है वो मानसिक है या आत्मिक। लेकिन जो लोग अभी शुरुआती हों उनके लिए अच्छा ये होता है कि जब आवेग उठे तो वो रुक जाएं, ठहर जाएं। वो अपने आप को ज़रा देखने, समझने, विचार का मौका दें। हड़बड़ी में ही किसी भी तरह के रास्ते पर चलना पड़े, किसी कर्म में कूद न बैठें। हम्म? बात आ रही। और भी तरीके हैं जो करने का तुम्हारा बड़ा मन कर रहा है। देख लो क्या कि सत्तर और भी लोग हैं जो उसी तरह के काम कर रहे हैं। पचासों, सैकड़ों, हज़ारों और लाखों लोग अगर किसी एक साझी दिशा जा रहे हों तो संभावना ज़्यादा इसी बात की है कि वो दिशा वृत्ति की है, आत्मा की नहीं है। तो इतना मुश्किल नहीं है ये पता करना कि अब जो आवाज़ सुनाई दे रही है वो मन की है कि आत्मा की है, पता चल जाएगा। ठहर जाओ और गौर करो, स्पष्ट हो जाएगा।